गुड मॉर्निंग आल माई डियर इस्टुडेंट्स एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल पर जैसा कि हमने आपको बताया था आज हम क्लाश 10 के सोचल सांस समाजी विज्ञान के खंड एक इतियास के बारे में जो कि आपका पहला लेशन ह यूरोप में राष्टवाद का उदय के बारे में हम आपको जानकारी देंगे समझ लीजिएगा यूरोप में राष्टवाद का उदय कैसे हुआ हम आपको डेफिनेशन के माद्यम से बता रहे हैं 19 सतापदी के दोरान यूरोप में राष्टवाद एक सक्ति के रूप में जिसने बहु संख्यक बंस सामराजियों के की जगए देश राजियों के उदय का नेत्वत्त किया एबं फ्रांसी सी क्रांती 1789 ने आधनेक राष्टराजी के लिए मार्ग प्रसस्त किया एक बार फिर से डिफाइन कर रहे हैं समझ लीजिएगा अच्छी तरीके से उन्निसमी सताबदी के दोरान यूरोप में राष्टवार एक सक्ति के रूब में उबरा जिसने बहु संख्यक बंस सामराजियों की जगए देश राजियों के उदय का नेत्रत्त किया फ्रांसी सी क्रांती 1789 ने आधनेक राष्टराजी के लिए मार्ग प्रसस्त किया आगे क हेडिंग में हम आपको बताएंगे देश राज या फिर राष्टराजी की परिवासा आगे देखेंगे राष्टराजी की डेफिनेशन according to Ernest Renon Ernest Renon के अनुसार राष्ट राजी की परिवासा बहुती सिंपल परिवासा है राष्ट प्रयासों, बलिदानों और भक्ति के एक लंबे अतीत की परड़ेती है राष्ट बड़े पैमाने पर एकता है जिसका अस्तित एक दैनिक नक्सा बनाना है ठीक है एक बार फिर से देख लीजिए जिससे की याद हो जाए आपको वीडियो को देखते ही देखते राष्ट प्रयासों, बलिदानों और भक्ति के एक लंबे अतीत की परड़ेत है राष्ट बड़े पैमाने पर एकता है इसका अस्तित एक दैनिक नक्सा बनाना है आगे हम डिफाइन करेंगे राष्ट बाद आगे आएगा ये तो थी राज्य एवं राज्य राष्ट एवं राज्य की परिवासा आगे हम आपको बताएंगे राष्ट बाद की परिवासा देखिए आगे हम बात करेंगे राश्टवाद की, राश्टवाद ये कैसी विचार धारा है, या इसी वाबनाय जिसके इंतरगा देश के लोग एक साथ मिलकार राजनेतिक, धार्मेक, आर्थिक, एवं सामाजिक, किरियां, साजा मिलकार देश में हो रहे, समस्त कार्यों में एक साथ मिलकर उस देश की संस्कृत को आगे बढ़ाने का कारे करते हैं अगर सरल सब्दों में हम और तरीके से डेफिनेशन को बताएं तो हमने यहाँ पर लिख रखी है एक ऐसी बिचारधारा या भावना जिसके द्वारा जनता में राजनेतिक, सामाजिक एवं आर्थिक एक ही करण के साथ साजी संस्कृती, मिल जूलकर जो संस्कृत बनाई जाती है कि भागीदार होते हैं इसमें किसी जाती, किसी धर्म के लोगों का बर्चस नहीं होता है बलकि जब राष्टवाद की बात आती है तो आप किसी भी धर्म से हों, किसी भी जाती से हों, किसी भी समधाई से हों, किसी भी बर्ग से हों आपको यदि राष्टवाद की भावना को प्रोसाहित करना आगे बढ़ाना है अपनी संस्कृति को तो एक साथ मिलकर कारे करना होगा अलग-अलग विचार धाराओं के साथ आप राष्टवाद की भावना की कल्पना को आगे नहीं बढ़ा सकते हैं इसे हम राष्टवाद नहीं कह सकते हैं यदि आपको राष्टवाद यदि आगे की बात करेंगे यूरोप में राष्टवाद तो कैसे हुआ यूरोप में राष्टवाद का होदा है क्या कारण रहे वह आगे बता रहें आपको जर्मनी और इटली एवं सुट्जर लेंड अठार्मी सताबदी के मद्द राजसाही डचियों और केंटनों में विवाजित थे इनके सासकों ने अपने स्वायत मतलब अपने निजी प्रदेशों का निर्माल किया था किन्त उन्होंने एक सामुही पहचान या एक आम संस्कृति साजा नहीं की थी कुछ महतपूर कारकों ने यूरोप में र लेंड अठारमी सताब्दी के मद्द में राजसाही डचियों और केंटनों में विवाजित थे जिनके सासकों ने अपने स्वायत जिसका मतलब होता है निजी लाब के लिए प्रदेशों का निर्माल किया था किन्त उन्होंने एक सामुही पहचान या एक आम संस्कृति नहीं की थी मतलब सभी लोगों के लिए ये कार नहीं किये थे कुछ महत्पूल कारकों ने यूरोप में राष्टवाद को जन्म दिया आगे हम बताएंगे इसी के आगे आगे देखेंगे हम इसमें जैसे कि कई बार बोर्ड में पूंचा जाता है या बहुबिकल्पी या अतले गुत्रिय में आ सकता है कि यूरोप में राष्टवाद जिस समय हुआ था उस समय किन बर्गों में विवाजित था तो राजसाही डचियों और केंटनों में विवाही थे बहां कि लोग आगे देखेंगे आगे आप देख रहे होंगे यूरोप में राष्टवाद के उदय की कारण क्या क्या थे नए मद्यमबर्क का उदय हुआ राष्टवाद की विचारधारा का उदय हुआ रोड़बाद की नई भावना और वियना की शंदी और क्रांतिकारियों का उदय यूरोप के ये मुख्य बिंदु थे यूरोप के राष्टवाद के उदय की कारण थे पहला और जिससे की नय मद्धिमबर्गों का उड़े हुआ और कुलीनवर्ग और नयमद्धिमबर्ग का उड़े कैसे हुआ देखेंगे हम पहला कारल क्या था सामाजिक एवं राजनेती गुरूप से जमीनी मालिक कुलीन बर्ग यूरोपिये महादीव का सबसे प्रवावसाली बर्ग था एक बार फिर से देख लीजिए सामाजिक एवं राजनेतिक रूप से जमीनी मालिक कुलीन बर्ग यूरोपिये महादीप का सबसे प्रवावसाली बर्ग था तो बताएंगे कुलीन बर्ग आगे की अगर हम बात करें यूरोप में पश्चमी तथा मद्धिभागों में और दोगिक एकाईयों और बैपार में बड़ोत्री से सहरों का विकास हुआ अगला पॉइंट हम आपको बता रहे हैं और दोगिकरण के कारण नए सामाजिक समू स्रमिक बर्ग के लोग और मद्यम बर्ग जैसे बैपारी उद्योपती सेवा छेत्रक के लोग अस्तित में आए जिसके बाद सिच्छित बर्ग और सामूहिक बर्ग को मतलब उधारवादी लोग का सामंज़स हुआ और राष्टवाद का विकास हुआ उधारवादी राष्टवाद का आर्थ समझने से पहले हम उधारवादी का आर्थ समझलें क्या होता है वह विचारधारा जिसके द्वारा मनुष्य को विवेगपुल प्राड़ी मानते हुए सामाजिक संस्ताओं के मनुष्य की सूजबूज और सामोहिक प्रयास का प्रड़ाम समझा जाता है एक बार फिर से देख लीजे उदारवादी क्या होता है वह विचारधारा जिसके द्वारा मनुष्य को विवेगपुल प्राड़ी मानते हुए सामाजिक संस्ताओं के मनुष्य की सूजबूज और सामोहिक प्रयास का प्रड़ाम समझा जाता है तो ये तो थी थी उदारवाद की परिवार्सा आगे हम बताएंगे उदारवादी विचारधारा की या फिर उदारवादी राष्टवाद का अर्थ आगे हेडिंग में देखेंगे अगर हम बात करें आगे उदारवादी राष्टवाद का अर्थ तो देखेगा ब्यक्तियों के लिए सुतनतता और कानून के समक्ष सभी को समान अधिकार होना ही राष्टवादी उदारवादी राष्टवादी का अर्थ होता है अगर हम देखें यूरोप में राष्टवाद उदारवादी राष्टवाद तो अगर हम बात करें फ्रांस में जिस समय उदारवाद या फिर राष्टवाद की भावना प्रेरित नहीं थी उससे पहले फ्रांस में फ्रांस के लोगों को जो मद्यमबर्क के लोग थे या फिर संपत भी ही लोग थे उनको बोट देने का अधिकार और निर्वाचित होने का अधिकार नहीं था या बोट देने का बिल्कुल ही अधिकार नहीं था लेकिन राष्टवाद के उदै के साथ ही साथ और नए मद्यमबर्क के उदै के साथ ही साथ उदारवादी राष्टवावना का जागरत हुआ सिच्छिद वर्गों और उधारवादी लोग एक साथ होकर आए और फ्रांस में बोट देने का अधिकार लोगों को प्राप्त हुआ आगे की अगर बात करें रूली बात की तो एक ऐसी विचारधारा जो प्राचीन संचालित परमपराओं एबं रित रिवाजों का समर्थन करें एबं तीब्रि परिवर्तन एबं विकास की जगए क्रमिक विकास को प्रात्मिक्ता दे एक बार फिर से देखेंगे एक ऐसी वचारधारह जो प्राचीन संचालित परंपरा एवम रीक्त रिवाजों का समर्थान करें, एवम तीबर परिवर्थाण एवम विकास की जग है करुमिक विकास को प्राथ मिद्था दे अगर हम बात करें यूरोप के फ्रांस की जो रूडवादी परंपरा थी उसमें राजसाही चर्च उंच नीच की सामाजिक उंच नीच की भावनाएं संपत्त भी इन लोगों को उसी तरीके से तैयार किया जाना ये सारी रूडवाद की अंतरगत आएं और जिसमें की फिर से एक वार हम डिफाइन करेंगे सिच्छित और रूडवादी उदारवादी विक्ति मिलकर यूरोप में राष्टवाद के उदय को संचालित करने में या उसको आगे बढ़ाने का कार अनेक देशों ने मिलकर किया आगे हम बता रहें आपको हेडिंग आपकी थी तीसरा पॉइंट था यूरोप में राष्टवाद के उदय के कारण रूडवाद की भावना एवं बियना की संदी अब हम बात करेंगे बियना की संदी बियना की संदी 1815 में आश्ट्रियन चांसलर ड्यूप मैटर ने एक द जैसे की आगे हम बता रहें इसमें पहला पॉइंट था फ्रांस ने ने पॉलियन द्वारा खोई प्रिदेशों को बापस करा लिया ठीक है स्वरे मिश्टेख हुगा है थोड़ा सा देखेंगे ठ्रांस ने ने पॉलियन के अंतरगत आने वाले प्रिदेशों को खोदिया दूसरा पॉइंट था फ्रांसीसी किरांत के दौरान के दौरान हटाए गए के दौरान हटाए गए भूरो राजबंस को बहाल किया गया देख लीजिए एक बार फिर से फ्रांस ने ने पॉलियन के अंतरगत आने वाले प्रिदेशों को खो दिया दूसरा पॉइंट फ्रांसीसी किरांत के दौरान हटाए गए गूरो राजबंस को बहाल किया गया ठीक है आगे कि अगर हम बात करें चौति कि अगली ups ऴीडियो को बता है और आज का वीडियो इतना ही यदि हमारे वीडियो में आपको किसी भी प्रकार की कोई समस्या आ रहे है तो में कमेंट कर के हमीं बता सकते हैं और यदि आर म我 वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और सेर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें तब तक के लिए धन्यवाद